नमस्कार, आज एक ऐसे विषय पर चर्चा करेंगे जिसे सुनकर या देखकर आपके कानों या आंखों पर विश्वास नहीं होगा। हम यहाँ बात कर रहे हैं रामायण से जुड़ी एक घटना के संबंध में। हम सभी जानते हैं कि रामायण में प्रभु Shri Ram Ji वनवास के दौरान कई स्थानों पर गए। उन्हीं में से एक था दंडकारण्य का वन। दंडकारण्य में मान्यता है, बताया जाता है कि प्रभु Shri Ram Ji सबसे अधिक उन्होंने वहीं समय गुजारा था। कहने का तात्पर्य यह है कि वनवास काल के दौरान जो अधिकाधिक समय था उन्होंने दंडकारण्य में ही बिताया था। इससे पहले कि हम इस कथा को समझें, आज के इस पहेली को समझें, यदि आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो अभी Subscribe करके जुड़ जाए ताकि ऐसी ही जानकारी आप सभी तक पहुंचती रहे और आप इसका लाभ ले सकें। चलिए हम विस्तार से चर्चा करते हैं। हम यहाँ चर्चा कर रहे हैं रामायण के एक ऐसे पात्र की जिसके विषय में कहा जाता है कि उसका पुनर्जन्म हो चुका है और आज भी वह धरती पर मौजूद है। हम बात कर रहे हैं शूर्पणखा की। हम सभी जानते हैं कि शूर्पणखा जब भगवान श्री Ram दंडकारण्य के वनों में रह रहे थे तो उनके सौंदर्य पर आकर्षित होकर वह सूर्पनखा भगवान Shri Ram Ji के पास आई और उनसे वार्तालाप करने की कोशिश की, परंतु भगवान श्री Ram के आदेश पर Laxman जी ने उसके नाक और कान काट दिए थे। ये सभी जानते हैं, कथाओं में वर्णित है, देखने को मिलता है, आप सभी ने सुना पढ़ा होगा और आमतौर पर हम इसके विषय में कथा कहानियों में, रामलीलाओं में देखते हैं। परंतु इसके पीछे का सबसे बड़ा रहस्य यह है कि श्रीलंका में आज भी दावा किया जाता है, ऐसी मान्यता है कि सूर्पनखा का जो है वो जन्म हो चुका है। इन दावों के पीछे बहुत बड़ा साक्ष्य भी है जिससे यह सिद्ध हो जाता है कि हो सकता है कि सूर्पनखा का सचमुच में पुनर्जन्म हो चुका हो। यदि हम बात करें पुनर्जन्म की तो हमारे भारतीय शास्त्रों में स्पष्ट रूप से यह कहा गया है कि व्यक्ति का पुनर्जन्म अवश्य होता है। हमारा भी जन्म यदि हुआ है तो हो सकता है इसके पूर्व भी हमारे कई सारे जन्म हो चुके हों। भगवान श्री कृष्ण जी गीता में भी एक श्लोक के माध्यम से यह बताते हैं कि व्यक्ति के कर्म के अनुसार उसके जन्म होते रहते हैं। तो पुनर्जन्म के सिद्धांत को यदि देखा जाए तो भारतीय शास्त्रों के अनुसार निश्चित रूप से यह सिद्ध है कि पुनर्जन्म होता है, जिसे हम प्रारब्ध कहते हैं। प्रारब्ध के अनुसार व्यक्ति का जन्म होता है, व्यक्ति को वह शरीर मिलता है। अपने आसपास देखें तो पशु, पक्षी, मानव, तो इस प्रकार से कर्मानुसार व्यक्ति को शरीर मिलता है या जीवात्मा को शरीर मिलता है। तो पुनर्जन्म के सिद्धांत को हम खारिज नहीं कर सकते हैं, क्योंकि शास्त्र भी इसकी आज्ञा देते हैं कि पुनर्जन्म अवश्य होता है। परंतु उन पुनर्जन्म को समझना या जानना सबके वश की बात नहीं है। भगवान श्रीमद् भगवत गीता जी में अर्जुन जी से कहते हैं कि मेरे और तुम्हारे कई जन्म हो चुके हैं, परंतु तुम उन जन्मों को नहीं जानते हो, परंतु मैं अपने प्रत्येक जन्म को समझता हूँ, अपने प्रत्येक जन्म को जानता हूँ। तो जीवात्मा के वश की बात नहीं है कि वो अपने पूर्व जन्म को देख सके, परंतु यदि हम तप और साधना में कुछ कार्य करें और अपने आप को उसमें समर्पित करें तो थोड़ा बहुत हम अवश्य जान सकते हैं कि हमारा प्रारब्ध क्या रहा होगा या भविष्य में हमारा प्रारब्ध कैसा होगा। तो इसलिए परमात्मा जो है वह सब जानते हैं, परंतु जीवात्मा को यह समझना संभव नहीं है। तो यह सिद्ध हो जाता है कि पुनर्जन्म अवश्य होता है। श्रीलंका में जिन महिला के विषय में कहा जाता है कि वह सूर्पनखा का पुनर्जन्म है, उनका वहाँ नाम गंगा है, Ganga Sudrsani के रूप में उन्हें जाना जाता है। परंतु कई सारे ऐसे दावे हैं जिससे देखने में लगता है कि सचमुच में यही सूर्पनखा है और उनका हो सकता है कि पुनर्जन्म हो चुका हो। आइए कुछ दावों पर चर्चा करते हैं कि उन्होंने क्या-क्या ऐसे दावे किए हैं या भविष्यवाणियां की हैं जिसके माध्यम से यह सिद्ध हो जाता है कि वही सूर्पनखा का पुनर्जन्म है। जब उनकी आयु तीन वर्ष की रही होगी तभी उन्होंने यह घोषणा कर दी थी कि वह रावण की बहन है, ऐसा उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा था। इतना ही नहीं, उन्होंने एक बार भविष्यवाणी कर दी थी कि उनके पिता की मृत्यु रोड हादसे में या सड़क हादसे में हो जाएगा, तो वैसा ही हुआ और उनके पिता की मृत्यु जो है एक गाड़ी के नीचे आने से हो गया। तो ऐसी ही और सारी भविष्यवाणियां उन्होंने की जिससे लगता है कि सचमुच में हो सकता है कि यही सूर्पनखा का पुनर्जन्म हो। उन्होंने कुछ और भी भविष्यवाणियां की, जैसे प्लेन क्रैश, सड़क हादसे, प्रलय, सुनामी इत्यादि, ऐसे ऐसे कई सारी उन्होंने भविष्यवाणियां की जो सच सिद्ध हुई। तो इससे लगता है कि सच में हो सकता है कि इनकी भविष्यवाणियों में इतना ताकत कैसे है और आखिर इनके पास कुछ दिव्य शक्तियां कैसे आई। उनके पास ऐसी ऐसी शक्तियां हैं जिसकी कल्पना भी हम नहीं कर सकते। उनका कहना है कि प्रत्येक समय वो अपनी शक्तियों को प्रदर्शित नहीं कर सकती हैं क्योंकि आम जनमानस जो है इन शक्तियों को नहीं समझ सकता है, इसलिए उन्होंने कई बार उन शक्तियों को प्रदर्शित किया है, परंतु हर बार उन शक्तियों का प्रदर्शन करना उनके नियम के विपरीत होगा, इसलिए वे प्रत्येक बार जो है इन शक्तियों का प्रदर्शन नहीं करती। परंतु ये भविष्यवाणियां और ये शक्ति प्रदर्शन यह सिद्ध कर देता है कि हो सकता है कि वही शूर्पणखा का पुनर्जन्म हो। इसमें एक बड़ी बात ये आती है कि बचपन से ही जब उनकी अवस्था बाल्यकाल से ही जब वो बाल, बाल बाल्य अवस्था में थी तभी से उनके नाक और कान पर एक बड़ा कटे हुए का निशान देखने को मिलता है। तो ये चीज़ें जो जुड़ती हैं और एक एक चीज़ जो सूर्पनखा की हुलिया थी जिस प्रकार से रामायण में, और जब Laxman जी ने उनके नाक और कान काट दिए थे, उससे यह सिद्ध हो जाता है या देखने में मिलता है कि यह संभव हो सकता है कि वही सूर्पनखा का पुनर्जन्म हो। और उन्होंने जो भविष्यवाणी कर दी हैं, जो दिव्य शक्तियाँ उनके पास हैं, जो भविष्यवाणियाँ उनकी सच सिद्ध हो चुकी हैं, इससे भी यह लगता है कि हो सकता है कि यही सूर्पनखा हो। इतना ही नहीं, वहाँ की सरकार भी ऐसा मानती है कि यही सूर्पनखा हो। उनको श्रीलंका के अंदर महारानी की उपाधि दी गई है। वहाँ पर एक ऐसी जाति भी है जो मान्यता है कि वो रावण के वंशज हैं, वह भील जाति, वो भील जाति उन्हें अपनी महारानी के रूप में आज भी पूजता है। तो ये श्रीलंका में कुछ रहस्यमयी बातें हैं जिन पर अभी भी शोध चल रहा है और उनकी जो शक्तियां हैं उनको देखकर लगता है कि संभव हो सकता है। हम अपने आँख या कान पर विश्वास भले ही ना करें, परंतु इनको देखकर इनको खारिज भी नहीं किया जा सकता। इस पर निश्चित रूप से शोध की आवश्यकता है, परंतु यह बात तो सीधी करती है कि यह पुनर्जन्म निश्चित रूप से हो सकता है। बाल्यकाल से ही उन्होंने बिना पढ़े रामायण की सारी घटनाओं का वर्णन कर दिया था। तो ये कहानी निकल करके आती है कि किस प्रकार से आज भी सूर्पनखा का जो है पुनर्जन्म हो चुका है। आज भी श्रीलंका की धरती पर वो इस कलयुग में भी मौजूद हैं और अपनी शक्तियों से समय समय पर वो दुनिया को अपना परिचय देती रहती हैं। तो आशा करता हूँ आज की जो कथा थी वो आप सभी को समझ में आई होगी। और जो सूर्पनखा के पुनर्जन्म की बात कही जाती है उसमें हमने समझा कि किस प्रकार से उन्होंने अपने दिव्य शक्तियों का प्रदर्शन करके यह सिद्ध कर दिया कि पुनर्जन्म होता है और पुनर्जन्म शास्त्रों में भी इसका वर्णन मिलता है। तो इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सभी तक यह बातें पहुँच सके, सभी इसको जान सके। हम जुड़ते हैं किसी नए विषय के साथ, तब तक सेवा कार्य करते रहिए, भजन करते रहिए। धन्यवाद।